हेलो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं यूनिक होम डिज़ाइन और मैं हूं सतीश पांडे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए 20 बाई 35 फीट का एक होम प्लान लेकर आया हूं और यह उम्मीद करता हूं कि यह प्लान आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। दोस्तों, यह एक छोटा सा प्लान है और इसमें सारा कुछ बहुत अच्छे तरीके से अरेंजमेंट किया गया है। और एक बात और कि यह प्लाट जो है तीनों तरफ से पैक है और सिर्फ फ्रंट से ही ओपन है, तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। फिर भी वेंटिलेशन को ध्यान में रखते हुए यह प्लान बनाया गया है। दोस्तों, एक बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं कि मेरा एक यूट्यूब का चैनल था जिसका नाम था dream home with Satish Pandey. आप में से बहुत सारे लोग उसको जानते भी होंगे। तो क्या हुआ कि यूट्यूब ने उसको सस्पेंड कर दिया है, बोल रहे हैं कि कम्युनिटी गाइडलाइन मैंने फॉलो नहीं किया है। मुझे नहीं लगता कि मैंने अपने चैनल पर ऐसा कुछ अपलोड किया था। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, मैं केवल होम प्लान ही अपलोड करता रहता हूं। तो जैसा कि आप लोग ये मैसेज देख रहे हैं, यह यूट्यूब का है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग मेरे नए चैनल पर सपोर्ट करिए, क्योंकि मेरा भी जो 2-3 साल का मेहनत था, लगभग 1 लाख सब्सक्राइबर थे, वो सारा जो है मेरा चला गया है। और इसलिए मुझे अभी फिर से बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ रहा है, एकदम शुरू से स्टार्ट करना पड़ रहा है। तो दोस्तों, जो किस्मत में लिखा होता है उसको कोई नहीं टाल सकता। एक बार आप लोग फिर से मेरा सपोर्ट करेंगे, इसी के सहारे फिर से जो है मैं यूट्यूब शुरू कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो चलिए अब इस प्लान को ब्रीफ में देख लेते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यह इसका चौड़ाई है 20 फीट और लंबाई है 35 फीट। और यहाँ से यह केवल एक साइड से ही ओपन है, मीन्स फ्रंट से, तो यहाँ पे आपका रोड जाएगा। और इसमें दो तरफ से एंट्री दिया गया है। एक तो आप जो है स्टेयर केस के नीचे से जा सकते हैं, दूसरा ड्राइंग हॉल में आके इधर से भी जा सकते हैं। तो यहाँ से यदि हम एंट्री करेंगे तो ड्राइंग रूम में आ जाएंगे। इसका साइज है 9 फीट 6 इंच बाई 10 फीट का। और आप यहाँ पे जो है बड़े आराम से फर्नीचर का लेआउट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए, आपको डोर लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे आर्च ओपनिंग लगा देंगे तो लॉबी में आ जाएंगे। लॉबी का साइज है 9 फीट 6 इंच बाई 11 फीट का। और इस साइड में आप डाइनिंग टेबल चेयर बड़े आराम से अरेंज कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पे किचन दिया गया है 6 फीट 7.5 इंच बाई 7 फीट 3 इंच का। और यह किचन का प्लेटफॉर्म आपको बनाया गया है।
तो बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे व्यवस्थित किया गया है। आगे बढ़ेंगे तो एक बेडरूम दिया गया है दस बाई ग्यारह फीट का और यहाँ पे एक टॉयलेट दिया गया है। टॉयलेट का साइज है पाँच फीट नौ इंच बाई पाँच फीट सात इंच का और पीछे इतना पोर्शन जो है ओटीएस दिया गया है। आप चाहें तो ओटीएस को कम करके थोड़ा यहाँ पे टॉयलेट बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया था, यह प्लॉट जो है तीनों तरफ से पैक है, तो इसमें वेंटिलेशन का खास ध्यान रखा हुआ है। तो चलिए आपको वेंटिलेशन के बारे में मैं समझा देता हूँ। तो ड्राइंग रूम के लिए यहाँ पे विंडो लग जाएगा तो वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और किचन के लिए स्टेयर केस के सामने से एक विंडो लग जाएगा तो किचन में वेंटिलेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा। टॉयलेट के लिए यह ओटीएस है, यहाँ से वेंटिलेशन हो जाएगा। इस बेडरूम के लिए ओटीएस से वेंटिलेशन हो जाएगा। तो दोस्तों यह रहा आज का एक छोटा सा प्लान और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो लोग चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। हो सके तो दोस्तों में भी शेयर करें, जिससे कि सभी ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके और सभी लोग इसका लाभ उठा सकें। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए और इस प्लान को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।